नमस्कार स्टूडेंट, मैं अमन बंसल आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं A.B Guruji चैनल में। और यहां पर आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। यूजीसी ने जो पहल आप लोगों के लिए लागू की है, जारी की है, वो यहाँ पर आपके लिए मैं एक्सप्लेन करूँगा। खास तौर पे अगर आप December 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, NET एस्पिरेंट है, तो ये वीडियो तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। साथ ही साथ एक और डिस्क्लेमर यहाँ पर दे दूँ कि हो सकता है इस information को आप तक लाने में, वीडियो के माध्यम से लाने में थोड़ी सी लेट हो सकती है, पर यकीन मानिए देर आया हूं तो दुरुस्त भी आया हूं। सारी की सारी information यहां पर आपको जानने को मिलेगी। पहले अगर आपने इसके रिगार्डिंग कुछ भी सुना हो तो आपको लगेगा कि नहीं ये वीडियो हमारे काम की नहीं है, तो आपको मैं ये सलाह देना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा देखेगा, चाहे डेढ़ गुना स्पीड पे करके देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हर चीज़ बेस के साथ में आपको बताई जाएगी, किस तरीके से कहाँ से क्या चीज़ आई है। एज ए टीचर आप सभी का ये सब चीज़ जानना जरूरी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा अपडेट मैं आप सभी को दे दूं कि December 2023 का जो एग्जाम आप सभी का होना है, उसके एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे, exam date क्या हो सकती है, वो सारी की सारी हमने अपने चैनल के ऊपर इस तरीके से प्रोवाइड करवा दी है। तो चैनल पे जाके आप December 2023 के NET के एग्जाम की information देख सकते हैं। और दूसरा अपडेट ये है कि आपकी तैयारी बेहतर हो सके, इसके लिए चैनल लगातार कोशिश कर रहा है और वो भी आपके लिए लाइव लेक्चर लगाता जा रहा है। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, ताकि रात को 9 बजे जो आपके लिए लाइव लेक्चर्स लगाए जा रहे हैं उनका आप फायदा यहां पर ले सकें। तो चलिए जी बढ़ते हैं आगे की ओर। आज से 4 साल पहले 23 अगस्त 2019 को एक वीडियो चैनल पर हम लेकर आए, जिसमें हमने बताया Phd Mandatory के बारे में दिया। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वहां पर स्टूडेंट के बीच में हल्ला मचा दिया था कि भाई अब तो Phd Mandatory होगी, अब NET के एग्जाम की वैल्यू घट गई और ये है वो है। तो उस वीडियो के अंदर हमने क्लैरिफिकेशन किया था कि ऐसा कुछ भी नहीं है। 13 जून का जो notice था उसे हमने बहुत अच्छे तरीके से स्टूडेंट को एक्सप्लेन किया और खास तौर पे बताया कि जो Phd Mandatory वाली बात की जा रही है प्रकाश जावड़ेकर जी द्वारा 2018 के अंदर प्रकाश जावड़ेकर जी हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हुआ करते थे, बाद में रमेश पोखरियाल निशंक जी बने और उसके बाद में अभी करंट में हमारे पास में धर्मेंद्र प्रधान जी जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर है। तो उस वक्त में प्रकाश जावड़ेकर जी थे, उन्होंने यहां पर बोला कि भाई पीएचडी जो है वो मैंडेटरी कर देंगे, लेकिन किस में कर देंगे? direct recruitment में कर देंगे असिस्टेंट प्रोफेसर की, सिर्फ और सिर्फ यूनिवर्सिटीज में। college का यहां पर नाम भी नहीं था, जबकि स्टूडेंट यहां पर घबरा रहा था कि अब NET का एग्जाम करने का क्या फायदा, अब तो पीएचडी में एडमिशन लेना पड़ेगा। नहीं, ऐसा नहीं था, ये हमने क्लैरिफाई किया था उस वीडियो के अंदर। तो हमने इंतजार करना था 1 जुलाई 2021 का। तो 1 जुलाई 2021 का इंतजार करते हुए जब 1 जुलाई 2021 आई तो वहां पर एक और notice हमें देखने को मिलेगा। अनफॉर्चुनेटली देश के अंदर कोरोना पेंडेमिक आ गया था, तो उसकी वजह से यहां पर इन्होंने बोला कि हम ये जो 1 जुलाई 2021 से हमने इसको अप्लाई करना था Phd Mandatory वाले को, इसको हम 2 साल आगे खिसका रहे हैं और 1 जुलाई 2023 से ही एप्लीकेबल करेंगे जी। कौन सा वाला एप्लीकेबल करेंगे? University में असिस्टेंट प्रोफेसर की direct recruitment को, और कोई भी इसके लिए Phd Mandatory का मतलब नहीं था। तो आपके दिमाग के अंदर अगर ये चीज आई थी कि Phd Mandatory पहले थी और अब नहीं थी, तो वो सिर्फ University की बात की जा रही है। college में ना तो पहले इन्होंने कभी प्रपोज किया और ना ही अभी यहां पर कोई बात इसके बारे में चल रही है। इस चीज को आप खासतौर पर ध्यान रखना। और NET के एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद में आमतौर पे college के अंदर ही अप्लाई किया जाता है, University के अंदर बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि कोई अप्लाई करे। तो अब हमने इंतजार करना था भाई 1 जुलाई 2023 का, अभी अभी हाल ही में 1 जुलाई 2023 आई भी है, तो चलिए जी फिर उसको देख लेते हैं। तो उस वक्त के अंदर क्या हुआ, हमारे यूजीसी के चेयरमैन साहब आ गए, कहते नहीं नहीं साहब ये तो गलत हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, हम जो है वो Phd Mandatory वाली चीज को हटाई देते हैं जी। अब 1 जुलाई 2023 को बोल दिया, कहते नहीं यार ये सही नहीं बैठेगा अभी के सिचुएशन के हिसाब से, तो हम इसको ऑप्शनल बना रहे हैं कि अगर पीएचडी है तो ठीक, नहीं है तो भी ठीक, लेकिन मिनिमम क्वालिफिकेशन जो पहले थी वैसी की वैसी अभी भी रखी जा रही है NET, सेट और स्लेट की। ये बात आपको पहले से भी पता थी कि NET का एग्जाम आपको क्लियर करना पड़ेगा अगर आप University या college में पढ़ाना चाहते हैं, तो ये यहां पर एक अच्छी बात बता दी गई। इसी चीज को यहां पर अलग-अलग एडिटोरियल अगर आप चेक करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, मैं इसको वापस से नहीं बोल रहा हूं। इकोनॉमिक टाइम्स के अंदर भी ये न्यूज हमें देखने को मिली, यही सेम न्यूज हिंदी के अंदर अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आज तक का एडिटोरियल है, यहां पर आप इसको पढ़ सकते हैं। ये सारी की सारी चीज यहां पर बताएगी। पीएचडी की अनिवार्यता खत्म, हालांकि ये अधूरी एडिंग, पीएचडी की अनिवार्यता कहां से खत्म, यूनिवर्सिटीज में direct recruitment के लिए खत्म, ये बात यहां पर लिखी जानी चाहिए थी, पर खैर बहुत सारे स्टूडेंट को या लोगों को इसके बारे में नहीं पता था, तो यहां पर मैंने इस चीज को एक्सप्लेन कर दिया है। उसके बाद में यहां पर डियर ये है हमारे पास में ऑफिशियल notice, जिसके अंदर ये बताया गया 6 जुलाई 2023 का लेटेस्ट ये notice है। इसके अंदर इन्होंने बताया कि हम अमेंड कर रहे हैं जो पहले हम 2018 के अंदर लेकर आए थे, ये दूसरे नंबर का अमेंडमेंट है। पहला अमेंडमेंट कब हुआ था, 2021 में हुआ था, जिसमें इन्होंने बोल दिया कि 2023 से अप्लाई करेंगे। अब 2023 में आके इन्होंने सेकंड अमेंडमेंट कर दिया, जिसमें इन्होंने बता दिया कि मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है appointment of teachers, all other staff in university and college, college को भी साथ में ले लिया क्योंकि स्टूडेंट के बीच में भ्रम आ गया था, वरना यहां पर college लगाने की जरूरत नहीं थी, ताकि क्लैरिफिकेशन हो सके, इसलिए इन्होंने college और University दोनों के दोनों लगा दिए कि भाई minimum standard of higher education 2018 first and second amendment. तो यहां पर इन्होंने खासतौर पे बता दिया कि हम NET, सेट और स्लेट को ही मिनिमम क्वालिफिकेशन मांग रहे हैं। अगर पीएचडी की हुई है तो वो मैंडेटरी है, NET नहीं की हुई पीएचडी की हुई है तो भी आप college में जाके पढ़ा सकते हो, ये यहां पर खासतौर पे बताया गया था। उम्मीद करता हूं कि आपको सारी की सारी चीज समझ में आ गई होगी। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि NET के एग्जाम की वैल्यू बढ़ी कैसे। तो एक जाहिर सी बात है डियर, 2018 से लेकर 2023 तक हर स्टूडेंट इस भ्रम में था कि पीएचडी ही सबसे बड़ी डिग्री यहां पर हो जाती है, लेकिन अब यह भ्रम यहां पर दूर हो गया कि पीएचडी नहीं भी की हुई तो भी आप college के अंदर जाके या University के अंदर जाके पढ़ा सकते हो। अब ये तो ठप्पा लगा दिया जी सरकार ने, अब ये ठप्पा लगा दिया, अब ऐसा तो है नहीं अगले दिन आके फिर कह देगी कि नहीं पीएचडी करो। अब लगभग 4-5 साल तक तो चुप ही रहेंगे इस बारे में। तो अब यहां पर NET के एग्जाम के ऊपर दबाव और बढ़ गया। अगर आप University और college में जाके पढ़ा रहे हो, ऊपर से Phd Mandatory वाली भी हटा दी, यानी कि सारी की सारी टॉप मोस्ट जो नीड रह गई, जो क्वालिफिकेशन रह गई, वो NET का एग्जाम रह गई। तो अब जाहिर सी बात है कि छोटे मोटे एफर्ट्स करके NET का एग्जाम जो पहले क्लियर किया जाता था, क्या वो अब किया जाएगा? एक कॉमन सेंस अपनी तरफ से लगाकर देखिए।
सरकार ने अगर Phd Mandatory हटाई है और तो दूसरे नंबर पर क्या बचा, NET ही बचा। तो अब NET के एग्जाम की वैल्यू बढ़ेगी क्या नहीं बढ़ेगी? वैल्यू बढ़ गई, साथ में डिफिकल्टी लेवल भी बढ़ जाएगा डियर। लेक्चर वन जो मैंने फ्री लेक्चर लिया था पिछले दिनों, उसके अंदर भी इसके बारे में चर्चा की थी। तो एक तरफ तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी बात है कि आप NET के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो शिद्दत के साथ में तैयारी करना और क्लियर कर लिया तो सही मायने में बहुत वैल्यू मिलेगी जी आपको एज एन इंडिविजुअल। लेकिन साथ ही अब उसको क्लियर करना भी एक बहुत ही मतलब बड़ी बात हो जाएगी, टेढ़ी खीर हो जाएगी, उसके लिए आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे। तो ये एक सबसे बड़ी चीज मैं आप सभी को क्लैरिफाई करना चाहता था। कहां 2018 से यह बात चलती आ रही थी और यहां पर 6 जुलाई 2023 को जाके कंप्लीट हुई। पांच साल का समय यहां पर लग गया, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 6 साल का समय यहां पर लग गया है डियर इस चीज को क्लियर होने में। तो बेस के साथ में सारी चीज मैंने आपको बताई है, उम्मीद करता हूं सारी बात आपको समझ में आ गई होगी। इसके अलावा कोई डाउट है तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अगर आपने A.B Guruji की एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है प्ले स्टोर से, तो हमारा जो चैनल का नाम है वही प्ले स्टोर पे भी आप सर्च कीजिए, हमारी एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी। फुल फ्लेज कोर्स 2023 के लिए, December 2023 के लिए हमने वहां पर लॉन्च कर रखा है, तो आप उसे ज्वाइन करके अपनी तैयारी में चार चांद लगा सकते हैं। सारी की सारी information कोर्स की वहां पर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके रखिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करने का टारगेट हम रख रहे हैं हंड्रेड लाइक्स का, देखना है कि कितना जल्दी आप इसे अचीव करवाते हैं। इस वीडियो को देखने सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।